Rubina ने पवित्रा पर लगाए विश्वासघात करने के संगीन आरोप। क्या है पूरा मामला, चलिए मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा, स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। वेल, आपको बता दें कि फिलहाल अब तो सीन पलटने वाला है, क्योंकि अब आ चुकी है तबादले की घड़ी। ऐसे में रेड जोन के सदस्य और ग्रीन जोन के सदस्य आपस में भिड़ेंगे और सबसे ज़्यादा ग्रीन जोन के सदस्यों पर अब लटकेगी नॉमिनेशन की तलवार, क्योंकि अब सीन पलट जाएगा। ऐसे में सबसे पहले तबादले की घड़ी में निकी और कविता कौशिक का आमना सामना हुआ, जिसमें कविता कौशिक को एजाज ने भेजा रेड जोन में और निकी तंबोली सीधे पहुंच गई ग्रीन जोन में। वहीं अब बता दें कि फिलहाल आज के आने वाले एपिसोड में आज आप देखेंगे पवित्रा पुनिया और रुबीना दिलैक के बीच की भिड़ंत, यानी कि पवित्रा पुनिया रुबीना दिलैक को चुनेंगी अपना आमना सामना करने के लिए। और ऐसे में पवित्र पुनिया पूरी तरीके से पॉइंट्स के साथ ये बोलती हुई नजर आएंगी कि मैं अब कोई भी टास्क ऐसा कुछ नहीं कि मैं वॉयलेंस करती हूँ, मैं पहले वार्निंग दे देती हूँ और उसके अकॉर्डिंगली काम करती हूँ। वहीं रुबीना का ये कहना था कि आप विश्वासघात करती हैं शो में और कुछ नहीं। इसके अलावा वो साथ ही साथ विश्वासघात के आरोप के साथ कई चीज़ें बोलती हैं पवित्र पुनिया को। पवित्र पुनिया भी उनके जवाबी तौर में काफ़ी चीज़ें कहती हैं और इस तरीके से दोनों के बीच काफ़ी घमासान ज़बानी युद्ध होता हुआ नज़र आता है। वेल, आपको बता दें कि फ़िलहाल जानना है अगर आपको कि कौन जाएगा रेड जोन में, रुबीना दिलैक या फिर पवित्र पुनिया फिर से हो जाएंगी रेड जोन के अंदर, ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। वैसे आपको बता दें कि सबसे बड़ी बात तो ये है कि अब वो जो कमान है वो है एजाज खान के हाथों में, क्योंकि एजाज खान है घर के कैप्टन और एजाज खान करेंगे डिसाइड कि कौन जाएगा ग्रीन जोन में और कौन जाएगा रेड जोन में। ऐसे में आप तो जानते ही हैं कि एजाज खान और पवित्र पुनिया की केमिस्ट्री तो अच्छी है, लेकिन पवित्र पुनिया उनके लिए फील करती है, लेकिन एजाज खान की तरफ से उनके लिए दोस्ती है। ऐसे में क्या एजाज खान अपनी दोस्ती को इतना वैल्यू देंगे कि अपनी दोस्त पवित्र पुनिया को रेड जोन से सीधे ले आएंगे ग्रीन जोन में? ये तो जानने के लिए देखना होगा आज का एपिसोड। तो ज़रूर देखिए आज का एपिसोड और बताइए क्या कुछ आपको लगता है, कौन जाएगा रेड जोन में, कौन जाएगा ग्रीन जोन में, पवित्र और रुबीना में से। ज़रूर कमेंट करें हमारे कमेंट सेक्शन में और तमाम बॉलीवुड खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।